Hello everyone, welcome to Profound Education. आज के इस वीडियो में हम एक नया टॉपिक देखने वाले हैं, Integration of Rational functions का। अभी के लिए हमने सब्स्टिट्यूशन मेथड कवर कर लिया एंड सब्स्टिट्यूशन मेथड पर बेस्ड जो भी एग्जाम्पल्स है हमने वो सारे कवर कर लिए हैं, लेकिन जो उस पर बेस्ड प्रोग्रेस है, जो प्रोग्रेस आपके पास आपकी बुक में गिवन है वो अभी हमने नहीं की है, वो हम सारे टॉपिक्स कवर करने के बाद देखेंगे। लेकिन तब तक आप सब्स्टिट्यूशन का कॉन्सेप्ट क्लियर करके ट्राई कीजिए कि वो प्रोग्रेस आप खुद से कर पाएं, लेकिन हम अपने आगे आने वाली वीडियोस में उनको जरूर कवर करेंगे। तो अभी के लिए स्टार्ट करते हैं टॉपिक से। So the topic is integration of rational functions. ये हमारा Intergration का थर्ड टॉपिक है। जैसे कि मैंने आपको बताया था, पहले आपको चेक करना है कि गिवन इंटीग्रल को, गिवन इंटीग्रल अगर सिंप्लीफाई हो जाता है डायरेक्ट फॉर्मूला लगाकर एंड तब वो इंटीग्रेट हो पा रहा है, तो it means आपको उसे डायरेक्टली सॉल्व कर लेना है। एंड अगर वहां पर एक ऐसी फॉर्म बन रही है जहां पर एक इनसाइड फंक्शन है जो डिफरेंशिएट होके उसके ही मल्टीप्लाई में या फिर कुछ और मल्टीप्लाई एड ऑन करने से वो चीज वैसी बनाई जा सकती है डिफरेंशिएट होने पर जो बन रही है, तो उस केस में हम सब्स्टिट्यूशन मेथड यूज करेंगे, जिसमें बेसिकली इनसाइड फंक्शन को आप डिफरेंशिएट करके देखेंगे कि जो इंटीग्रल है उसमें सेम टू सेम चीजें बन सकती हैं या उस तरीके से हम उसको मैनिपुलेट कर सकते हैं, तो आप सब्स्टिट्यूशन का अप्लाई कीजिए। थर्ड वाला पार्ट है Integration of Rational functions. यहाँ पर Rational functions आपको गिवन होंगे। अब सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि Rational functions होते क्या हैं। तो आपकी बुक में एक सिंपल डेफिनेशन में गिवन है, a function Rx is said to be rational. एक फंक्शन है Rx, अब जैसे fx होता है एंड उसकी जगह पर बहुत सारे हमारे पास टर्म्स गिवन होती है और वो प्रॉपर एक फंक्शन बनता है, तो ऐसे ही हम लेट करते हैं कि Rx जो है एक रैशनल फंक्शन है, और उसको हम कब रैशनल फंक्शन कहेंगे, if Rx is of the form p by q, मतलब वो x की टर्म में है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, तो कुछ टर्म्स ऊपर होंगी कुछ टर्म्स नीचे होंगी और वो प्रॉपर एक फंक्शन होंगे। तो इस तरीके की फॉर्म को, मतलब फ्रैक्शन की फॉर्म में अगर कोई फंक्शन आपको गिवन है तो उसको हम एक रैशनल फंक्शन कहेंगे। यहां पर आपको बता रहा है where px and qx are polynomials in x, और वो x की फॉर्म में पॉलिनोमियल्स है। अब यहाँ पर x as a variable आपको गिवन है, तो मतलब कि जो फंक्शन है पूरा जो पॉलिनोमियल है वो x की टर्म में गिवन है, हो सकता है वो कोई और वेरिएबल में गिवन हो, तो यहाँ पर हमने उसको x माना है तो इसलिए यहाँ पर हम इसको इन x कह रहे हैं।
आगे स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स आपको दिखेंगे। Example is x minus 3 by x square plus 1 and 2x plus 1 by x square minus 3x plus 5 are rational functions. ऐसे हमने बहुत सारे फंक्शंस देखे हैं। अब आप कहेंगे कि हमने तो सब्स्टिट्यूशन मेथड के केस में भी rational functions देखे थे। यस, हमने फंक्शंस देखे थे, लेकिन आपको क्या देखना है, इंटीग्रल गिवन हुआ, अगर वो रैशनल फॉर्म में है, अगर वो p by q की फॉर्म में है, तो पहले अटेम्प्ट कीजिए सब्स्टिट्यूशन मेथड, क्या वो सब्स्टिट्यूट करके सॉल्व किया जा सकता है? अगर नहीं तो हम इसको फिर इस वाले मेथड से करेंगे जो अभी आप सीखेंगे। तो इसके लिए ठीक है, हमारे पास रैशनल फंक्शन की फॉर्म में गिवन होगा इंटीग्रल एंड वो कुछ इस तरीके की फॉर्म होगी। अब आगे बात करते हैं, जो ये रैशनल फंक्शन है इसके भी दो टाइप है, जैसे कि एक प्रॉपर फ्रैक्शन हो गया या और एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। ये हमने पहले भी अपनी बेसिक क्लासेस में पढ़ा था मैथमेटिक्स की। तो यहाँ पर दो तरीके के फ्रैक्शंस होते हैं। तो पहला फंक्शन मैंने आपको बताया, आपको गिवन हो सकता है रैशनल फंक्शंस में ही दो फंक्शंस हुए, मतलब दो फॉर्म्स हुई, एक प्रॉपर फॉर्म हुई, एक इम्प्रॉपर फॉर्म हुई। वो है तो रैशनल फंक्शंस ही जो कि p by q की फॉर्म में होंगे। अब कब हम उसको प्रॉपर फ्रैक्शन कहेंगे, कब हम उसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन कहेंगे, यहां पर समझते हैं। अगर डिग्री जो है px की, px क्या है, px is numerator and qx is denominator. अगर px की डिग्री जो फंक्शन होगा px, जो पॉलिनोमियल होगा px, अगर उसकी डिग्री छोटी है qx से तो उसको हम प्रॉपर फ्रैक्शन कहेंगे, एंड अगर उसकी डिग्री बड़ी है या इक्वल है qx के तो उस केस में हम उसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन कहेंगे। अब देख लेते हैं डिग्री से क्या मतलब है। यहां पर आप देखोगे तो प्रॉपर जो x की टर्म्स हैं उसके लिए डिग्री क्या है, यहाँ 1 है, यहाँ पर भी, यहाँ स्क्वायर है, यहाँ पर 1 है तो यहाँ पर स्क्वायर है और यहाँ पर एक 1 भी है, तो ग्रेटर डिग्री क्या हो, यहाँ पर 2 वाली और यहाँ पर भी 2 वाली। तो it means ये जो फ्रैक्शंस हुए, ये जो फ्रैक्शंस हैं ये कौन से हैं, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, क्योंकि जो डिनोमिनेटर की डिग्री है इस केस में, ओ I am sorry, यहां पर ये जो होगा इस केस में न्यूमरेटर छोटा, मतलब सॉरी न्यूमरेटर जो है वो छोटा हुआ, डिग्री जो px की डिग्री छोटी हुई qx से, तो it means एक प्रॉपर फ्रैक्शन है। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन के केस में जो ऊपर वाले की डिग्री होगी वो बड़ी होगी डिनोमिनेटर से। तो अभी के लिए जो दो एग्जाम्पल्स जो है वो प्रॉपर फ्रैक्शन के एग्जाम्पल्स हैं। अभी हमने देख लिया रैशनल फंक्शंस के अंदर दो तरीके की फॉर्म्स होती हैं, एक प्रॉपर फ्रैक्शन होता है और एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन होता है, और कैसे आपने उसको आइडेंटिफाई करना है ये भी हमने देख लिया। तो यहाँ पर रैशनल फंक्शंस को इंटीग्रेट करने का जो मेथड है वो है पार्शियल फ्रैक्शन। पार्शियल फ्रैक्शन अभी हमने बात करी रैशनल फंक्शंस की, तो रैशनल फ्रैक्शंस कह लीजिए, rational functions कह लीजिए, तो ये p by q की फॉर्म में होंगे। अब उनको आपने कैसे इंटीग्रेट करना है वो इस पेज में हम बताने वाले हैं। तो मान लीजिए when we add two rational functions, तो rational functions आपको गिवन है, उनको हम ऐड कर रहे हैं, जैसे कि 2 by 2x minus 3 and 1 by 1 minus x। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 2 के लिए जो वेरिएबल है वो यहाँ पर कुछ भी नहीं है, तो हम मान लेते हैं कि 2 के साथ जो कोएफिशिएंट है वो x की पावर 0 है और यहाँ पर x की पावर 1 है। तो इस केस में जो ये न्यूमरेटर है वो छोटा हो गया डिनोमिनेटर से, तो it means this is a proper fraction and same as it is ये भी एक प्रॉपर फ्रैक्शन है। इन दोनों को हम ऐड कर रहे हैं। ऐड कैसे करेंगे? बीच में प्लस का साइन अप्लाई कर लेंगे और जैसे अभी तक आप फ्रैक्शंस को सॉल्व करते आए हैं, जो नीचे वाला डिनोमिनेटर होता है उन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं मल्टीप्लाई करके लिख रही हूँ और जो रिमेनिंग पार्ट यहाँ आपको नहीं गिवन न्यूमरेटर में उसको हम मल्टीप्लाई कर लेंगे। जैसे इन दोनों का मल्टीप्लाई हुआ तो यहाँ पर क्या नहीं है गिवन, यहाँ पर इसके साथ क्या मल्टीप्लाई नहीं है, 1 माइनस एक्स, तो हम 1 माइनस एक्स में मल्टीप्लाई कर देंगे एज it is. 1 के साथ मल्टीप्लाई क्या होगा, 2x minus का 3। सॉल्व किया, यहाँ आ जाएगा 2 माइनस 2x plus 2x minus का 3। सॉल्व किया तो मुझे 2x 2x cancel हो जाएगा, मिलेगा माइनस का 1, माइनस 1 बाय 2x minus 3 multiply में 1 माइनस एक्स। तो ये मेरे पास आ गया फंक्शन इन दोनों rational functions को ऐड करके। तो ये हम क्या देख रहे हैं अभी, बेसिकली हमने क्या किया कि दो फंक्शंस आपको गिवन है जो कि rational functions हैं, उनको हमने ऐड किया तो इस फॉर्म में आपको मिल गया। अब यही जो मेथड है, अब मैं अगर बात करूं तो जो ये गिवन आया, अगर हम रिवर्स जाएं तो हम इसको इस दो फॉर्म में स्प्लिट कर सकते हैं। जैसे हम इसको कन्वर्ट कर रहे हैं, पूरी एक फॉर्म बना रहे हैं, वैसे ही हम रिवर्स जाकर भी इसको इन दोनों में तोड़ सकते हैं। तो यही है पार्शियल फ्रैक्शन, इसका पार्शियल फ्रैक्शंस ये कहलाएंगे। So we call them are partial fractions of this given function. तो यही पार्शियल फ्रैक्शन वाला मेथड है जिसका आप यूज करेंगे Intergration के केस में। इंटीग्रेट करना होगा आपको रैशनल फंक्शन को पार्शियली उसको फ्रैक्शन करके। अब पार्शियली फ्रैक्शन आपने कैसे करना होगा, ऐसे तो बिल्कुल नहीं करेंगे क्योंकि यहां पर तो ये पार्शियल फ्रैक्शन हमारे गिवन थे, हमने उनको ऐड किया था, लेकिन तब आपको क्वेश्चन में ये पूरा गिवन होगा एंड पार्शियल उसको बनाना होगा, मतलब आपको तब इसको स्प्लिट करना होगा इन दोनों फॉर्म में। तो इस मेथड को, पार्शियल फ्रैक्शन वाले मेथड को हम कहते हैं, it is a method of splitting a rational function into partial fractions. Given होगा ये एंड उसको आपने स्प्लिट करना होगा इन दो फॉर्म में ताकि हम उनको रिड्यूस करके इंटीग्रेट कर पाए। अभी एक ऐसी फॉर्म है जिसे मैं इंटीग्रेट नहीं कर सकती, लेकिन जब मैं इनको ऐसे लिख लूंगी तब मैं इनको इंटीग्रेट कर सकती हूँ, क्योंकि अभी तक हमने जितने भी सब्स्टिट्यूशन मेथड में सॉल्व किए क्वेश्चंस वो ऐसे ही किए। अगर आप इसे डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इसकी जगह t लिख सकती हूँ मैं, और डिफ्रेंशिएट करके मुझे यहाँ मिला 2, और 2 डॉट dx की जगह पर मैं पुट कर सकती हूँ एक स्केलर या एक कांस्टेंट। तो इस केस में हमारे पास ये सॉल्व होके आ जाएगा, ये भी सॉल्व हो जाएगा एज it is. इसको मैं सब्स्टिट्यूशन से सॉल्व कर लूंगी। यहाँ पर ना ये चीज पॉसिबल नहीं है, दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो इस केस में जो Rational functions होंगे उनको आपने पार्शियली पहले फ्रैक्शन में लिखना है, then उसके बाद उसको आपने इंटीग्रेट करना है। तो ये सारा अभी हमने समझा पार्शियल फ्रैक्शंस क्या होते हैं एंड रैशनल फ्रैक्शंस के अंदर कौन सी दो फॉर्म्स आप देखेंगे। आज की वीडियो यहीं तक, नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे पार्शियल फ्रैक्शन के क्वेश्चंस को लेकर।
अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आई है तो लाइक करें, हमारी आगे आने वाली वीडियोस में अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें और दोस्तों अगर आपके कुछ सजेशंस हैं तो हमें कमेंट करें। Thank you.